Yo what is up gamers, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो गाइस यार अभी के टाइम पर हमारे battle stars game के अंदर एक अपडेट आ रखा है। तो सबसे पहले तो हम लोग हमारे इस वाले गेम को अपडेट कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग चल करके देखते हैं कि अपडेट के अंदर यहाँ पर क्या क्या नए नए चीजें हम लोग को गेम के अंदर देखने को मिल रही है। ओके, तो हमारा गेम ओपन हो गया है और जो हमारा लॉगिन पेज था गेम का वो यहाँ पर चेंज होकर के इंडियन थीम के ऊपर हो गया। और लेफ्ट साइड में कुछ तो ऐसा मेल बॉक्स टाइप का बना हुआ दिख रहा है हम लोग को, और यहाँ पर शायद से मैसेजेस वगैरह आएगा। ये अभी के टाइम पर न्यू न्यू ऐड हुआ है गेम के अंदर हमारे। और भी यहाँ पर काफी कुछ लिखा हुआ है ऑफर्स के रिलेटेड कि अभी के टाइम पर जैसे कि इंडिपेंडेंस डे आने वाला है, तो इसलिए हम लोग को काफी अच्छा ऑफर यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जैसे कि यहाँ पर टू हंड्रेड रुपीज में हम लोग को दिव्या हीरो देखने को मिल जा रहा है और मैंने फ्री में दो जेम्स भी क्लेम कर लिए। तो अभी कुछ दिनों में यहाँ पर इंडिपेंडेंस डे आने वाला है, इसलिए हमारे battle stars game के अंदर काफी अच्छे अच्छे ऑफर्स भी हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। और फिलहाल मेरे पास एक सिल्वर क्रेट भी रखा है, तो इस क्रेट को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि इस क्रेट से हम लोग को क्या मिलता है। वैसे यार हम लोग को यहाँ पर वही नॉर्मल हीरोज के कार्ड्स मिले और कुछ गोल्ड मिले, उतना ज्यादा कुछ अच्छा नहीं मिला है। और साथ ही में अपडेट के बाद यहाँ पर एक नया मैप आ गया है, जिस मैप का नेम है दिल्ली रॉयल करके। आपको जैसे कि याद होगा कि कुछ टाइम पहले यहाँ पर एक मुंबई का न्यू मैप आया था और अभी यहाँ पर अपडेट के बाद आ गया है दिल्ली का न्यू मैप। तो लेट्स गो, इसमें चल करके गेम खेलते हैं और देखते हैं कि ये वाला मैप कैसा होने वाला है। ओके, तो फाइनली हमारा आज का फर्स्ट मैच स्टार्ट हो गया है और जहां तक मुझे लग रहा है ना, इस वाले मैप के अंदर यहाँ पर टोटल अठारह बंदे आ सकते हैं। काफी ज्यादा मजा आएगा इस वाले मैप के अंदर। लेट्स गो, देखते हैं कि भैया अठारह बंदों के बीच में कैसा फाइट होता है यहाँ पर मैच के अंदर। काफी देर लॉबी में वेट करने के बाद फाइनली हमारा मैच स्टार्ट हो गया है। और एक मिनट, यहाँ पे ये क्या लिखा हुआ था भाई, स्क्वाड करके। ये वाला मैच हम लोग सोलो नहीं खेल सकते क्या? ओके, तो इस वाले मैच को हम लोग यहाँ पर सोलो में नहीं खेल सकते, हम लोग यहाँ पर इस वाले मैच के अंदर स्क्वाड में खेल सकते हैं। तभी शायद से यहाँ पर इस वाले मैच के अंदर टोटल अठारह बंदे आ सकते हैं। और अभी फिलहाल यहाँ पर टोटल छह स्क्वाड आए हैं और एक स्क्वाड के अंदर टोटल यहाँ पर तीन बंदे रहेंगे, चार बंदे नहीं रहने वाले। यहाँ पर हम लोग रहेंगे और साथ ही में दो बंदे भी रहेंगे। तो अभी मैं क्योंकि रैंडम प्लेयर्स लोग के साथ खेल रहा था तो इसलिए यहाँ पर दो रैंडम प्लेयर्स मेरे टीम के अंदर आ गए हैं। और मुझे जहाँ तक लग रहा है बाकी बंदों का भी एक खुद का अपना अपना टीम भी रहेगा। घूम फिर करके मैं दोबारा से इसी साइड पर आ गया था और ऊपर के साइड में काफी सारे बंदे थे। मैंने इन बंदों को यहाँ पर डैमेज दिया, बट पीछे के साइड से भी बंदा आ गया और आगे के साइड से भी बंदा आ गया और मैं यहाँ पर मर भी गया। और मेरे टीममेट से यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यही एक ही बंदा बच रहा है जिसका नेम है अल्ट्रा नूब टेन करके भाई। तो फर्स्ट मैच तो हम लोग नहीं विन कर पाए और अभी अपडेट के बाद हमारे गेम के अंदर टोटल तीन मैप आ गया। सबसे पहला टीम डेथ मैच, फिर बैटल रॉयल और फिर यहाँ पर दिल्ली रॉयल। तो अब हमारा यहाँ पर सेकंड मैच स्टार्ट हो गया DELHI ROYALE Map के अंदर और हम लोग आ गए हैं यहाँ पर दिल्ली के मैप के अंदर। और ये वाला जो हमारा मैप है ना, ये बहुत ही ज्यादा बड़ा मैप है। और बात कीजिए पावर अप्स की, तो हम लोग को इस वाले मैप के अंदर यहाँ पर एक डायमंड टाइप का एक शेप आपको देखने को मिल जाएगा, हल्का डायमंड टाइप का। और जब आप उसके पास जाएंगे तो आपको यहाँ पर काफी सारे पावर अप्स उसके अंदर देखने को मिल जाएंगे। डायमंड या फिर स्टार टाइप का आपको एक शेप टाइप का ऑब्जेक्ट देखने को मिलेगा। जब आप उसके पास जाएंगे तो आपको यहाँ पर काफी सारे पावर अप्स एक बार में मिल जाएंगे। और हमारे इस वाले मैप के अंदर यहाँ पर जितने भी दिल्ली के पॉपुलर प्लेसेस है जो कि बहुत ज्यादा फेमस है, वो सारे के सारे प्लेसेस हम लोग को इस वाले मैप के अंदर भी देखने को मिल जाते हैं।
साथ ही में यहाँ पर आपको टैक्सीज भी देखने को मिल जाएगा, काफ़ी सारे कार्स भी देखने को मिल जाएगा। और ये वाला जो मैप है ना, इसमें आपको काफ़ी कुछ यहाँ पर दिल्ली के रिलेटेड देखने को मिल जाएगा, इवन ऑटो रिक्शा भी देखने को मिल जाएगा भाई। और मुझे यहाँ पर एक बंदा दिख गया था और ये भी बंदा वीर हीरो लेकर के था। मैंने अपने पावर अप्स का यूज़ करके इस बंदे को काफ़ी तगड़ा डैमेज दिया और मेरे पास भैया हेल्थ वाला पावर अप खत्म हो गया था, बट फाइनली मैंने इस बंदे को यहाँ पर फिनिश आउट कर दिया। और आप यहाँ पर मेरा हेल्थ भी देख सकते हैं कि मेरा भी हेल्थ यहाँ पर कितना ज़्यादा कम हो गया था। यहाँ पर सीन क्या है कि अगर आप एक बार इस DELHI ROYALE Map के अंदर मर जाते हैं तो आप यहाँ पर दोबारा से जिंदा नहीं हो पाएंगे। अगर आपके टीममेट्स यहाँ पर जिंदा रहते हैं तो आप जो है अपने टीममेट्स का गेम प्ले देख सकते हैं, बट आप यहाँ पर दोबारा से जिंदा नहीं हो सकते इस वाले मैप के अंदर। और मुझे काफी कुछ यहाँ पर इस वाले मैप के अंदर देखने को मिल रहा था। और भैया लिटरली ये वाला मैप बहुत ही ज्यादा बड़ा है। अभी तक यहाँ पर हमारे battle stars game के अंदर जितने भी मैप्स है ना, सबसे बड़ा मैप हमारा यही DELHI ROYALE Map होने वाला है, क्योंकि ये वाला मैप एक्चुअली में काफी ज्यादा बड़ा है। आप एक बार गेम खेलकर ये देखिएगा ना तो आपको यहाँ पर अंदाजा हो जाएगा कि ये मैप कितना ज्यादा बड़ा है भाई। और बाकी ये जो स्क्वाड वाला सिस्टम आया है ना हमारे DELHI ROYALE Map के अंदर, ये चीज काफी सही है, क्योंकि अगर हम लोग को सोलो भी यहाँ पर खेलना रहा तो हम लोग जो यहाँ पर मुंबई वाले मैप के अंदर जाकर के सोलो मैच भी खेल सकते हैं। और अगर हम लोग को स्क्वाड में खेलने का रहा तो हम लोग यहाँ पर DELHI ROYALE Map के अंदर स्क्वाड में भी खेल सकते हैं। और बाकी अगर हम लोग को four versus four team death match खेलने का रहा तो हम लोग यहाँ पर टीम डेथ मैच भी एक बार खेल सकती है। यानी कि अब हम लोगों को हर एक मोड यहाँ पर देखने को मिल जा रहा है। हम लोग चाहे तो सोलो भी खेल सकते हैं, हम लोग चाहे तो स्क्वाड भी खेल सकते हैं, और अगर हम लोग चाहे तो यहाँ पर फोर वर्सेस फोर टीडीएम भी खेल सकते हैं टीम डेथ मैच के अंदर। काफी सही हो गया यार हमारा गेम अपडेट के बाद। और मैं तो आपको एक ही चीज रिकमेंड करूंगा कि अगर आपको ये DELHI ROYALE Map को अगर आपको विन करना है तो आप जो यहाँ पर एक अपना खुद का स्क्वाड बना करके खेलिएगा तो वो ज्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि अगर आप रैंडम प्लेयर्स के साथ खेलते हैं ना तो यहाँ पर थोड़ा मुश्किल आपको देखने को मिल जाता है मैच विन करने में, क्योंकि भैया रैंडम प्लेयर्स यहाँ पर अपने से कहीं पर भी चले जाते हैं और अपने से ही जहां तहां जाकर के फाइट लेते हैं। तो अगर आपको अपने ट्रॉफीज को इंक्रीज करना है और अगर आप चाहते हैं कि आपको हर का हर एक मैच को विन करना है तो मैं तो आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप यहाँ पर एक खुद का अपना स्क्वाड बना करके खेले तो ज्यादा सही रहेगा। और मुझे अपने लाइफ का सबसे पहला यहाँ पर गोल्ड क्रेट भी मिला, तो मैंने इस गोल्ड क्रेट को अनलॉक में भी लगा दिया है। और मैंने यहाँ पर एक काफी तगड़ा स्क्वाड भी बना लिया था। मैं यहाँ पर वीर हीरो लेकर के था, मेरा एक टीममेट यहाँ पर दिव्य हीरो लेकर के और एक बंदा यहाँ पर और ही ज्यादा पावरफुल हीरो लेकर के। और इस वाले मैच के अंदर तो भैया दो दो बंदे यहाँ पर दिव्य हीरो लेकर के आ गए थे। और ये वाला मैच का जो लॉबी था वो काफी ज्यादा हार्ड लॉबी भी था। और फाइनली हमारा ये वाला मैच भी स्टार्ट हो गया। और इस वाले मैच के अंदर मैं यहाँ पर अपने टीममेट्स के साथ साथ आगे बढ़ रहा था। मैं अकेले रश बिल्कुल भी नहीं कर रहा था, क्योंकि अगर मैं अकेले जाकर के मर जाता हूँ ना तो मैं यहाँ पर दोबारा से जिंदा नहीं हो पाऊंगा। और अब यहाँ पर एक और बंदा आ गया था और मैंने इस बंदे को डैमेज दिया और फाइनली मैंने इस बंदे को फिनिश आउट भी कर दिया। और अभी इस DELHI ROYALE Map के अंदर सीन क्या है कि अगर आप कोई बंदे को मारते हैं सामने वाले बंदे को, और अगर सामने वाले बंदे के पास थोड़े बहुत पावर अप्स रहते हैं ना, तो आपको यहाँ पर सामने वाले बंदे का पावर अप्स मिल जाएगा अगर आपने सामने वाले बंदे को फिनिश आउट कर दिया तो। और हम लोग को यहाँ पर इस DELHI ROYALE MAP के अंदर इंडिया गेट भी देखने को मिलता है भाई। और हाँ गाइस, हम लोगों ने यहाँ पर फोर्थ मैच को भी विन कर ही लिया था। ये DELHI ROYALE MAP मुझे तो काफी ज्यादा अच्छा लगा। वैसे आपको ये वाला ब्रांड न्यू मैप कैसा लगा वो आप मुझे कमेंट करके जरूर से बता दीजिएगा। फिलहाल तो यार आज की इस वाली वीडियो को यहीं तक रखते हैं। जल्दी मिलते हैं हम लोग हमारे कल एक काफी तगड़े लेवल वाले गेमिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.